नमस्कार दोस्तों मैं हूँ शिवोम पंडित और स्वागत करता हूँ आपका जीयस मंत्रा के टाइम टू टाइम प्रोग्राम में ये प्रोग्राम हम छात्रों के लिए विशेश कर करेंट से सम्बंधित खबरों के लिए चला रहे हैं इनमें आपके लिए सिर्फ वही खबरे दी जाती हैं जो छात्रों की परिक्षा की दिष्ट से महत्वपोर्ण होती हैं इस वीडियो में जो खबर आपको दी जा रही है वो ये है कि भारत का सबसे बड़ा तैरता हुआ सोलर पावर प्लांट तेलंगाना राज्य की रामा गुंडम में स्थापित किया जाएगा जिसकी क्षमता होगी सो मेगावाट रामगुंडम में पहले से ही एंटीपीसी सक्रिये है और एंटीपीसी ने ही जिम्मेदारी ली है इसको स्थापित करने की जो 100 मेगावाट का पाउर प्लांट होगा वो रामगुंडम रिजर्वायर पर ही स्थापित होगा और 423 करोण की लागत के साथ यह बनाया जाएगा वो होगा 450 एकड जितनी दूर में इनका विस्तार होगा और भविष्च में आगे चल करके यह और भी विस्तरित किये जा सकते हैं भविष्च में अभी विस्तार की सम्भावना है तो ख्षमता भी बढ़ सकती है छेत्रफल भी बढ़ सकता है NTPC का जो मुख्य उद्देश है इसके पीछे NTPC क्यों तैरते हुए सोलर पावर प्लांट्स को विक्सित कर रहा है उसके पीछे NTPC का उद्देश है कि कार्बन फुट्प्रिंट को कब किया जाए कार्बन फुट्प्रिंट घटाया जाए और ग्रीन एनरजी को सोलर पावर प्लांट्स के जरिये 30% तक इंक्रीज किया जाए बढ़ाया जाए इसलिए ये प्लांट बनाय जा रहे है और स्थापित किया जा रहे है और मैं से ये प्रोजेक्ट स्टार्ट हो जाएगा मैं से बनना शुरू हो जाएगा और जब इसकी चर्चा कर रहे है तो साथ ही चर्चा कर लेते हैं भारत के लिए गर्व का विशे है कि दुनिया का सबसे बड़ा सोलर पावर प्लांट भी भारत में ही बन रहा है मध्यप्रदेश के ओमकारेश्वर डैम पर जो नर्मदा नदी पर है वहाँ बन रहा है 600 मेगावाट पावर का दुनिया का सबसे बड़ा सोलर पावर प्लांट जिसकी लागता रही है करीब 3,000 करोण रूपए और जो 2022 या 2023 तक उर्जा प्रदाड करना शुरू कर देगा आपने देखा तेलंगाना के रामगुंडम में और विश्व का सबसे बड़ा सोलर पावर प्लांट जो है वो ओम का इरेश्वर डैम के पास बन रहा है इसी परकार की और भी जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा देखते रहिएगा जियेस मंत्रा जैहिन ओंदे मत्रो